हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy F13 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की कॉल एंडेड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन में कॉल एंडेड की प्रॉब्लम आती है तो सबसे पहले ना आपको अपने मोबाइल फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट करना है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने ना एक पेज ओपन हो जाएगा छोटा सा इस तरीके का। इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन मिलता है, रीस्टार्ट पर टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फ़ोन जो है वो हैंग करता है, मोबाइल फ़ोन में कॉल एंडेड की प्रॉब्लम आती है, ऐसी बहुत सारी समस्याएं जो है वो सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन के ना नेटवर्क सेटिंग को एक बार रीसेट करना है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन की जो नेटवर्क सेटिंग होती है कभी कभार ये प्रॉपरली ठीक तरीके से काम नहीं करती है, जिसकी वजह से हमारे फ़ोन में कॉल एंडेड की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए आपको मोबाइल फ़ोन का ना सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन करके इसमें आपको सबसे ऊपर सर्च आइकन का ऑप्शन आपको टैप करना है। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको टाइप करना है, तो आपको नीचे की साइड ये रीसेट का ऑप्शन शो हो जाएगा, इसे रीसेट पर टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आ जाएगा, रीसेट पे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको नीचे की साइड ये रीसेट नेटवर्क सेटिंग पे आपको टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको रीसेट सेटिंग का ऑप्शन मिलता है, इसे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको फिर से इसे रीसेट पे टैप करना है। आपको थोड़ी देर में नीचे लिखा हुआ आएगा नेटवर्क सेटिंग रीसेट। इस तरीके से आप जो मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर देंगे तो आपके मोबाइल फ़ोन में जो कॉल एंडेड की प्रॉब्लम है ये आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस यहाँ पे करना क्या है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन के ना एपीएन सेटिंग को आपको रीसेट करना है, ठीक है। देखिए आपको मोबाइल फ़ोन के एपीएन सेटिंग को आपको रीसेट करने के लिए आपको जो है ना मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज ओपन करेंगे, इसमें आपको कनेक्शन का ऑप्शन मिलता है, कनेक्शन पे आपको टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है मोबाइल नेटवर्क का, मोबाइल नेटवर्क पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको ये ऑप्शन मिलता है एक्सेस पॉइंट नेम का, इसे आपको टैप करना है, ठीक है। अब इसके अगले पेज में आपको सबसे ऊपर ये थ्री डॉट का ऑप्शन मिलता है, थ्री डॉट पे टैप करना है। एक छोटा सा पेज ओपन होगा, इसमें आपको रीसेट टू डिफॉल्ट पे आपको टैप करना है। आपका नीचे की साइड में एक पेज आएगा रीसेट एपीएन सेटिंग का, तो इसमें आपको जो है ना नीचे की साइड इसे रीसेट रीसेट पे टैप करना है, ठीक है। तो रीसेट पे टैप करेंगे तो आपका जो है ना नीचे की साइड लिखा हुआ आ जाएगा APN setting reset to default. इस तरीके से आप जो है मोबाइल फ़ोन की एपीएन सेटिंग को आप रीसेट कर देंगे तो इससे आपके फ़ोन की कॉल एंडेड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन के ना सॉफ्टवेयर को एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन के ना सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियाँ आने लगती हैं। तो आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं आपको चेक कैसे करना है, इसके लिए आपको मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, ठीक है। इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे नीचे सॉफ्टवेयर अपडेट पे टैप करना है। इसके अगले पेज में डाउनलोड इंस्टॉल पे टैप करना है। तो आपको सॉफ्टवेयर अपडेट के इस वाले पेज पे कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपकी कॉल एंडेड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर आपको सबसे आखिरी प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। देखिए, आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट ना तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर कोई भी काम नहीं करते हैं तब आपको रीसेट करना है फ़ोन को, अदरवाइज नहीं करना, ठीक है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। इसके अंदर आपको सबसे ऊपर सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको टाइप करना है। आपको नीचे रीसेट का ऑप्शन होगा, रीसेट पे टैप करना है तो आपका फोन आपको डायरेक्टली रीसेट की सेटिंग में लेके आएगा। रीसेट पे टैप करना है। आपको अगले पेज में सबसे नीचे फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की जो कॉल एंडेड की प्रॉब्लम है ये सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले ना दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है। तो इस वीडियो में मैंने आपको जितने ही प्रोसेस आपको बताए सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपके फ़ोन की कॉल एंडेड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।